चुनाव नतीजों से पहले कल BJP की तरफ से आयोजित NDA की बैठक में 36 घटक दलों के नेता शामिल हुए। खास बात यह रही कि NDA की बैठक और डिनर के बाद एक प्रस्ताव पारित करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व पर भरोसा जताया गया। प्रस्ताव के बारे में जानकारी देते हुए BJP के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि पिछले पांच साल लोगों की बुनियादी जरूरतों को पूरा करने वाले थे। अब NDA ने तय किया है कि आने वाले पांच साल में लोगों की आकांक्षाओं को पूरा किया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विकास के संदर्भ में क्षेत्रीय असंतुलन को दूर करने पर भी प्रतिबद्धता जताई है।
NDA सच्चे अर्थों में भारत की ड्रीम्स और एस्पिरेशंस का ये अलायंस है, इसी रूप में हम उसे देखते हैं। और साथ ही साथ 130 करोड़ जो है पॉपुलेशन की ड्रीम्स और एस्पिरेशंस का अलायंस है, इस रूप में हम देखते हैं। और यह मैं मानता हूं कि इंडियन पॉलिटिक्स का यह NDA एक प्रिंसिपल पिलर बन चुका है। यह कुछ सैलिएंट पॉइंट्स हैं जो हमारे इस रेजोल्यूशन के, उसकी मैं जानकारी दे रहा हूं। और सफलतापूर्वक डेवलपमेंट ओरिएंटेड और पब्लिक इंटरेस्ट में भी बहुत हमारे प्राइम मिनिस्टर ने हिस्टोरिकल डिसीजंस लिए हैं, उसके लिए भी NDA ने प्राइम मिनिस्टर को भी कांग्रेचुलेट किया है और उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को भी कांग्रेचुलेट किया है। और साथ ही साथ और अधिक भारत को और अधिक सशक्त बनाने के लिए, भारतीयों को और अधिक सशक्त बनाने के लिए भी बड़े पैमाने पर जो गवर्नमेंट ने विगत पाँच वर्षों में काम किए हैं, उसकी भी इस प्रस्ताव के अंदर श्री रामविलास जी पासवान ने बहुत विस्तार पूर्वक चर्चा की है।
राजनाथ सिंह ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और दूसरे नेताओं ने EVM पर उठ रहे सवालों को लेकर चिंता जताई। राजनाथ सिंह ने कहा कि सीएजी, चुनाव आयोग, न्यायपालिका, पुलिस, सुरक्षा बल के संस्थानों पर विपक्ष के द्वारा किए जा रहे व्यवस्थित हमलों पर चिंता व्यक्त की गई।
NDA ने पूरे भारत में जिस तरीके से गवर्नेंस हम लोगों ने चलाई है, उससे एक अपनी एक नई छाप छोड़ने में हम कामयाब रहे हैं। पश्चिम बंगाल और केरल में भी जो कुछ पॉलिटिकल वायलेंसेज हुई हैं, उस, उस, उसको जो है कंडेम किया है इस, इस रेजोल्यूशन के अंतर्गत। और सीएजी, इलेक्शन कमीशन और जुडिशरी से लेकर पुलिस और हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, इनके संस्थानों पर जो जो व्यवस्थित जो हमले किए जा रहे हैं विपक्ष के द्वारा, उसकी भी उस पर जो है चिंता व्यक्त की गई है। और 2019 का Loksabha चुनाव इतिहास में एक निर्णायक क्षण है, इस रूप में देखा जाएगा। अब देश की जनता को यह भी विश्वास है कि अब नामुमकिन भी मुमकिन है।
इससे पहले दिल्ली में कल BJP मुख्यालय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और BJP अध्यक्ष Amit Shah और BJP के वरिष्ठ नेताओं की मौजूदगी में केंद्रीय मंत्रियों की बैठक हुई। Loksabha चुनाव के लिए मतदान का काम पूरा होने के बाद प्रधानमंत्री की अपने मंत्रियों के साथ ये पहली मुलाकात है। बैठक में सहयोगी मंत्रियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत किया और सरकार में काम करने का मौका देने के लिए आभार जताया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी मंत्रिमंडल के साथियों का उनके सहयोग के लिए धन्यवाद दिया।
श्री Amit Shah जी ने अपने विचार सर्वप्रथम रखे। उन्होंने सरकार की उपलब्धियां, चुनाव अभियान और सबका योगदान, उसके लिए सबके प्रति आभार प्रकट किया। श्री राजनाथ सिंह जी, श्री नितिन गडकरी जी, श्री पासवान जी, श्रीमती कौर, श्री आठवले जी, श्री अनुप्रिया पटेल जी, इन सब माननीय मंत्रीगणों ने भी अपने विचार रखे और उन्होंने भी प्रधानमंत्री जी को बधाई दी। अंत में माननीय प्रधानमंत्री जी का मार्गदर्शन हुआ और उन्होंने अपनी बात मैं सभी के प्रति सहयोग के लिए कृतज्ञता ज्ञापित की और उन्होंने कहा पूरे NDA गवर्नमेंट ने बहुत ही परिश्रम करके सारी योजनाओं के क्रियान्वयन में टीम के रूप में काम किया और उसका परिणाम हम सबके सामने परिलक्षित हो रहा है।
वहीं Loksabha चुनाव के नतीजों से पहले दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में विपक्षी दलों के नेताओं की भी बैठक हुई। Congress, Samajwadi party, Bahujan Samaj party, TDP, TMC, RJD, JDS, CPI, CPM, NCP और डीएमके आदि पार्टियों के नेता इस बैठक में शामिल हुए। हालाँकि Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, मायावती, अखिलेश यादव और ममता बनर्जी सहित कई बड़े नेता इस मीटिंग में शामिल नहीं हुए। बैठक में Congress के अशोक गहलोत, गुलाम नबी आजाद, टीएमसी के डेरेक ओब्रायन, बीएसपी के सतीश मिश्रा, टीडीपी के चंद्रबाबू नायडू, समाजवादी पार्टी के रामगोपाल यादव, सीपीएम के सीताराम येचुरी मौजूद थे। वोटिंग के बाद से ही विपक्षी नेताओं की एक दूसरे से मुलाकात जारी है। और Loksabha चुनाव के नतीजों से पहले देश के सियासी गलियारों में तेज हलचलें देखने को मिल रही हैं। विपक्षी दल आगे की रणनीति बनाने में जुटे हैं। इसी क्रम में टीडीपी नेता चंद्रबाबू नायडू ने कल जेडीएस नेता एचडी देवेगौड़ा और एचडी कुमारस्वामी से मुलाकात की।
किसके सिर सजेगा सेहरा और कौन होगा निराश? सत्रहवीं Loksabha के चुनाव परिणाम के लिए वोटों की गिनती कल होगी। Loksabha चुनाव के अलावा चार राज्य ओडिशा, आंध्र प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश की विधानसभा चुनाव के लिए भी वोटों की गिनती कल होगी। मतगणना में हासिल सीटों के आधार पर नई Loksabha का गठन और सरकार बनाने का रास्ता साफ होगा। करीब दो महीने से ज्यादा समय तक चली मतदान प्रक्रिया में करोड़ों नागरिकों ने उत्साह के साथ भाग लिया। पिछले Loksabha चुनाव के मुकाबले इस बार 8.4 करोड़ ज्यादा मतदाताओं ने मताधिकार का इस्तेमाल किया। देश के किसी भी संसदीय चुनाव के मुकाबले इस साल सात चरण में संपन्न हुए Loksabha चुनाव में सबसे ज्यादा मतदान दर्ज किया गया। चुनाव में कुल इक्यानवे करोड़ मतदाताओं में से तकरीबन सड़सठ दशमलव एक एक प्रतिशत मतदाताओं ने वोट डाला। मतगणना को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए। तेईस मई को मतगणना वाले दिन के लिए सुरक्षा बलों की तैनाती चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों के अनुरूप की गई है। मतगणना स्थल पर त्रिस्तरीय सुरक्षा घेरा होगा। सीसीटीवी की निगरानी में वोटों की गिनती होगी। और Rajyasabha TV पर 23 मई यानी कल सुबह सात बजे से आप नतीजों से जुड़ी पल पल की खबरें देख सकते हैं। इसके लिए विशेष तैयारियां की गई हैं। Rajyasabha TV ने भी रुझान, नतीजों और विश्लेषण के लिए विशेष प्रसारण की तैयारी की है। सुबह सात बजे से हमारे संवाददाता मतगणना और राज्य के सियासी माहौल का ताजा घटनाक्रम आप तक सबसे पहले पहुंचाएंगे। हमारे संवाददाता पल पल की खबरें आप तक लाएंगे। इसके अलावा स्टूडियो से राजनीति के जानकार रुझानों और परिणामों का सबसे सटीक तुलनात्मक विश्लेषण भी करेंगे। Rajyasabha TV आपको रुझानों और नतीजों की प्रामाणिक और निष्पक्ष जानकारी देगा। पूरे दिन मशहूर राजनीतिक जानकार नतीजों का संतुलित विश्लेषण करेंगे। बीते कई चुनाव में Rajyasabha TV आप तक पल पल की खबरें पहुंचाता रहा है। और बात विधानसभा चुनाव की हो या फिर Loksabha चुनाव की, इस बार भी Rajyasabha TV की टीम आप तक पहुंचाएगी सबसे तेज और सटीक रुझान, नतीजे और विश्लेषण। क्या होगा इन नतीजों का देश की राजनीति पर असर? तो 23 मई यानी कल सुबह सात बजे से देखना ना भूलें Rajyasabha TV. Loksabha चुनाव के नतीजे कल आने वाले हैं और इसे लेकर प्रसार भारती के सीईओ शशि शेखर वेम्पति ने Rajyasabha TV को बताया कि प्रसार भारती इस बार अलग अलग भाषाओं में यूट्यूब पर चुनावी नतीजे लाइव दिखाएगा। उन्होंने कहा कि प्रसार भारती और यूट्यूब चुनावी नतीजों को लेकर अनोखा इनोवेशन करने जा रहा है।
एक अनोखा इनोवेशन हम करने जा रहे हैं। जैसे आप देखेंगे कि जब भी चुनाव के नतीजे आते हैं, जिस दिन परिणाम वगैरह घोषित होते हैं, तो काफ़ी सारा ऊपर नीचे नंबर्स होते हैं, काफ़ी सारा फॉल्स नैरेटिव एक तरह से बन जाता है जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आए। तो इस माहौल में पब्लिक ब्रॉडकास्टर का महत्व काफ़ी बढ़ जाता है। तो एंड आज सिचुएशन ऐसा है कि टीवी चैनल्स के अलावा डिजिटल मीडिया पे भी काफ़ी लोग इलेक्शन के नतीजों को देखना चाहते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को मन में रखते हुए एक अनोखा पहल किया है यूट्यूब और प्रसार भारती ने कि पहली बार इस चुनाव के रिजल्ट्स के दिन कोई भी अगर भारत देश में यूट्यूब के मेन जो लैंडिंग होम पेज वेबसाइट है या यूट्यूब का Mobile App है अगर खोलेगा तो उस पर आप डीडी न्यूज़ का विंडो देखेंगे जिसमें कंटिन्यूसली रिजल्ट्स का स्ट्रीम आएगा। तो इससे एक authentic credible online streaming source for the election results मिल जाएगा सभी को। और uh, इसमें इसके अलावा <clears throat> उस लैंडिंग पेज पे ऑप्शन भी होगा जिससे कि लोग बाकी जितने भी भाषाएं हैं हिंदी और अंग्रेज़ी के अलावा जो भारत के हर कोने से दूरदर्शन के चैनल्स जो लाइव उस दिन अपडेट देंगे विभिन्न भाषाओं में, विभिन्न क्षेत्रों से, विभिन्न राज्यों जहां असेंबली विधानसभा के बीच चुनाव हो रहे हैं, तो ये सारा लाइव स्ट्रीम भी वहाँ मिल जाएगा। चौदह से ज़्यादा उस दिन हम लाइव स्ट्रीम्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं दूरदर्शन के सभी केंद्रों से। तो मेन एक विंडो होगा जिस पे आप इंग्लिश और हिंदी का रिजल्ट्स देख पाएंगे और उस पर अगर क्लिक करेंगे तो आप बाकी जो लैंग्वेजेस हैं उसके भी ऑप्शंस आपको मिलेंगे। तो एक तरह से एक लैंडिंग पेज हो जाएगा Election Results के लिए, जो डिजिटल माध्यम से हम सारे देश भर में सभी को दे पाएंगे।
तो Rajyasabha TV ने भी विशेष प्रसारण की पूरी तैयारियां कर रखी हैं। कल की मतगणना को लेकर, राज्यों में मतगणना को लेकर किस तरह की तैयारी है, जानने के लिए हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नवविक्रम सिंह हमारे साथ जुड़े हैं भोपाल से और साथ ही हमारे साथ गुवाहाटी से जुड़ी हैं हमारी संवाददाता अनु दीवान। नवविक्रम, पहले अगर आपका रुख करें तो बताइए कल मतगणना को लेकर आपको मध्य प्रदेश में किस तरह की तैयारियां नजर आ रही हैं?
प्रीति, मध्य प्रदेश में मतगणना के लिए चुनाव आयोग ने तैयारियां अपनी पुख्ता कर ली हैं। यहां पर त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था का इंतजाम किया गया है, जो स्ट्रांग रूम है, साथ ही जो हमने पहले देखा था कि जो VVPAT है या EVM, पूरा जो कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट और VVPAT है, उसे जो स्ट्रांग रूम है वहां तक ले जाने के लिए सघन सुरक्षा की व्यवस्था थी। साथ ही जिस तरीके से खबरें आई VVPAT EVM को लेकर, तो चुनाव आयोग ने यहाँ जो राज्य चुनाव आयोग है उसने सभी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों से बातचीत भी की और एक बैठक बुलाकर उन अगर उनके मन में कोई सवाल है उस उन सवालों के जवाब दिए। तो कुल मिलाकर एक तरह से निष्पक्ष और पारदर्शी मतदान के नतीजों के लिए चुनाव आयोग ने तैयारियां अपनी पुख्ता कर ली है। अब 23 मई का इंतजार है। राजनीतिक दलों के दिलों में धड़कनें तेज हो चुकी हैं। राजनीतिक दलों ने भी यहाँ पर अपनी तैयारियां कर ली हैं। राजनीतिक जो Congress BJP के लोग, यहाँ मुख्य मुकाबला Congress और BJP के बीच होता है। ऐसे में उसके लोग जो मतगणना केंद्र हैं उनके आसपास निगरानी भी बनाए हुए हैं। यहाँ जो भोपाल में प्रत्याशी हैं दिग्विजय सिंह, वो भी मतगणना केंद्र के पास पहुंचे और उन्होंने वहाँ की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। जी प्रीति।
हम्म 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 बिल्कुल रविक्रम, हमारे साथ आ, हमारे संवाददाता पंचानन मिश्रा भी जुड़ गए हैं जो कि इस समय वाराणसी में मौजूद हैं। पंचानन, आप एक कहें कि सबसे हाई प्रोफाइल सीट जो वाराणसी है वहां मौजूद हैं। मतगणना को लेकर हमें बताइए कि पूरे उत्तर प्रदेश में किस तरह की तैयारियां हैं, क्योंकि हम जानते हैं चुनाव आयोग की तैयारियां तो होती ही हैं, तमाम जो बड़े दल हैं वो भी काफी मुस्तैद रहते हैं मतगणना को लेकर।
जी प्रीति, बिल्कुल आपने ठीक कहा। देखिए, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये संसदीय क्षेत्र है, एक बार यहाँ से सांसद रहे हैं और दोबारा यहाँ से फिर से वो चुनाव लड़ रहे हैं और मतगणना की जो तैयारियां हैं वो यहाँ वाराणसी में एक पहाड़िया मंडी जगह है, बिल्कुल शहर के बीचों बीच, वहाँ पर की गई है। और ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि ये पहाड़िया मंडी का वो जगह है जहाँ पर EVM मशीनों को रखा गया है और मतगणना की जो तैयारियाँ हैं वो उनके लिए पूरी तैयारियां भी की गई हैं, पंडाल लगे हुए हैं। और यहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस को देखिए, पैरामिलिट्री फोर्सेस के साथ साथ स्टेट पुलिस जो यूपी पुलिस है उनको भी लगाया गया है। और आ, मेरे दाहिनी तरफ भी पोलिंग एजेंट्स यहाँ पर तमाम रात भर से पहरेदारी भी कर रहे हैं। कारण ये है कि हर पार्टी के पोलिंग एजेंट होते हैं कि क्या कोई EVM मशीनों को लेकर जो तमाम शंकाएं सवाल होते हैं तो उनको भी ये गार्ड करना होता है और साथ में अंदर मौजूद भी रहते हैं। कल जब ये पोलिंग यहाँ पर मतगणना शुरू होगी सुबह आठ बजे तो ये अलग अलग पार्टियों के पोलिंग एजेंट भी उस, उसको एक वॉच करते हैं। तो कुल मिलाकर एक पूरा माहौल दिख रहा है। यहाँ पर मतगणना की पूरी तैयारियां हैं और क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है इसलिए लोगों की नज़रें भी हैं। हालांकि लोगों का यहाँ तक मानना है कि प्रधानमंत्री एक बड़े अंतर से जीत सकते हैं, लेकिन अब इंतजार करना होगा कि तेईस तारीख को यहाँ पर नतीजे क्या रहते हैं। प्रीति।
बिल्कुल, अब थोड़ा सा उत्तर पूर्व का रुख करते हैं। असम में मौजूद हैं हमारे संवाददाता अनु दीवान। अनु, अगर उत्तर पूर्व की बात की जाए और खासकर असम की बात की जाए तो आप बताइए मतगणना को लेकर वहां किस तरह की तैयारियां हैं?
आ, बिल्कुल प्रीति, यहाँ पे उत्तर पूर्व में भी खास नज़र रहती है सभी political parties की। और अगर बात करें तो यहाँ पे BJP Congress भी तो अपनी पूरी कोशिश करके यहाँ पे मतदान हो चुका है और अब सिर्फ इंतजार है तेईस तारीख का। तेईस तारीख की तैयारी यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पूरी की जा चुकी है। एक स्ट्रांग रूम बनाया गया है डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर, जहाँ पे पैरामिलिट्री फोर्स तैनात की जा चुकी है। अंदर सीसीटीवी कैमरास लगे हुए हैं जहाँ पे EVM मशीन रखी हुई है और बाहर जो है जितने भी political parties के रिप्रेजेंटेटिव हैं वो वहाँ पे एक एलईडी स्क्रीन के जरिए उन सीसीटीवी उन EVM मशीन्स के ऊपर कड़ी निगरानी कर रहे हैं और साथ ही साथ पैरामिलिट्री फोर्सेस भी हैं, सेंट्रल फोर्सेस भी हैं जो वो तैनात की जा चुकी हैं। अब सभी को इंतजार है सिर्फ एक रात का, यानी कि कल सुबह तेईस तारीख का, जब यहाँ पे EVM मशीन्स खुलेंगे। लेकिन EVM मशीन खुलने से पहले पोस्टल बैलेट काउंटिंग होगी, उसके बाद EVM मशीन की काउंटिंग शुरू होगी। अब कुछ ही घंटे बचे हैं और सभी political parties जो हैं तेईस तारीख के ऊपर अपनी नजरें गड़ाए बैठे हैं, चाहे एग्जिट पोल कुछ
बिल्कुल बिल्कुल, हर एक का हर एक को इंतजार है अब कल की मतगणना को लेकर।
नतीजे सामने नहीं आ।
और जैसे आप सभी ने हमें जानकारी दी है कि उत्तर प्रदेश हो या मध्य प्रदेश हो या फिर उत्तर पूर्वी राज्यों की बात की जाए, हर राज्य पूरी तरह से पुख्ता बंदोबस्त के साथ कल की मतगणना के लिए तैयार है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों संवाददाताओं का इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए। नवविक्रम, पंचानन और अनु, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। और एक बार फिर से याद दिला दें कि Rajyasabha TV ने भी अपनी तैयारियां पुख्ता की हुई हैं आप तक सबसे पहले सटीक रुझान और नतीजे और उनका विश्लेषण पहुंचाने की। तो कल सुबह सात बजे से हमारे साथ जुड़ना मत भूलिएगा।